इंटरनेट की दुनिया में कहें सबसे बड़ा कीवर्ड है, सबसे ज़्यादा चर्चा जिस चीज़ को लेकर हुई वो है Sohrabuddin Sheikh, कौसर बी और तुलसी प्रजापति का Encounter. दिनेश जी, मेरे सामने सीबीआई ने जो चार्जशीट फाइल की थी, 2007 में आपकी गुजरात पुलिस ने गिरफ्तारी की थी, 2014 में आपको जमानत मिली। सीबीआई की चार्जशीट के कुछ बिंदु मेरे सामने हैं। ये चार्जशीट कहती है कि 31 दिसंबर 2004 को उदयपुर के हाथीपोल इलाके में हामिद लाला नाम का हिस्ट्री शीटर है जिसका कत्ल कर दिया जाता है। जांच होती है तो पता चलता है कि आपसी गैंगवार है और मुख्य आरोपी के तौर पर Sohrabuddin Sheikh का नाम आता है। Sohrabuddin Sheikh के बारे में बताया सीबीआई ने कि अहमदाबाद एटीएस ने उज्जैन में जब उसके घर पर छापा मारा था तो 40 ए के फोर्टी सेवन और 5000 कारतूस बरामद किए थे। दुर्दांत अपराधी। कहा गया कि ये हथियार उन्नीस सौ तिरानवे मुंबई ब्लास्ट के लिए आरडीएक्स के साथ पाकिस्तान से आए थे और तब ये अहमदाबाद के अब्दुल लतीफ़ का खास होता था। ये वही अब्दुल लतीफ़ है, कहा जाता है कि जिसकी ज़िंदगी पर रईस फिल्म बनी है। कई की नज़र में रॉबिन हुड, लेकिन कानून की नज़र में एक ऐसा शराब माफिया और कारोबारी जो बाद में आतंकवादी बन गया। Sohrabuddin की तलाश 2005 को गुजरात पुलिस Sohrabuddin, कौसर बी और Tulsiram Prajapati को सांगली जाने वाली बस से गिरफ्तार करती है 2005 में 24 नवंबर को। फिर सीबीआई चार्जशीट के मुताबिक राजस्थान से चल रहे हत्या के मामले में उदयपुर पुलिस की टीम अहमदाबाद पहुंचती है। सुपुर्दगी के दौरान Sohrabuddin भागने की कोशिश करता है, Encounter में मारा जाता है। दो दिन बाद गुजरात के लोल के घर में कौसर बी की लाश मिलती है और एक साल बाद Tulsiram Prajapati उदयपुर पुलिस की गिरफ्त से भागने की कोशिश करता है और दो दिन बाद राजस्थान और गुजरात की बॉर्डर पर उसका Encounter हो जाता है। ये कहानी हमने सीबीआई के हवाले से सुनी है। आपको कोर्ट ने डिस्चार्ज किया है, आपकी कहानी क्या है?
तो हमें 2007 अप्रैल में अरेस्ट किया गया था हम लोगों को।
कहाँ थे आप तब?
मैं एसपी उदयपुर था, ठीक है।
जी।
उस टाइम में आ, क्योंकि आ, सुप्रीम कोर्ट में मैटर गया था एंड then CID Gujarat ने इंक्वायरी किया था। उसके बाद इन्वेस्टिगेशन के बाद हम लोगों को कुछ IPS ऑफिसर्स, कुछ मेरे सबॉर्डिनेट्स थे, हम लोग अरेस्ट हुए थे 2007 में। 2010 में केस सीबीआई में गया। सीबीआई में जाने के बाद और 2011 में तुलसी केस भी सीबीआई में गया। एंड then 2012 में both the case cases got shifted to Mumbai. Trial Mumbai में शिफ्ट हुआ था, इसलिए हम लोगों को मुंबई शिफ्ट हो गए।
उसके पहले आप कौन सी जेल में थे?
तो उससे पहले हम साढ़े पाँच साल हम अहमदाबाद जेल में रहे। उसके बाद डेढ़ साल तलोजा जेल नवी मुंबई में हम रहे। और 2012 के बाद 2014 मई में मेरी जमानत हो गई। जमानत होने के बाद आ, मैं बाहर आ गया था। उसके बाद जमानत होने के बाद 2017 के आसपास डिस्चार्ज एप्लीकेशन की हेयरिंग हुई। उसमें मैं और बंजारा साहब हम लोग डिस्चार्ज हो गए थे।
इसके बाद वापस वो अपील हुआ था हाई कोर्ट में और 2018 सितंबर के आसपास हाई कोर्ट अपील अपील में भी हम लोगों का जो डिस्चार्ज अपहेल्ड किया गया था। उसके बाद ट्रायल चला। ट्रायल में भी हमारे जो दूसरे साथी थे वो दिसंबर 2018 के आसपास वो लोग भी बरी मतलब बरी हो गए। सो टोटल सात साल रहना पड़ा मुझे। एंड then बाहर आने के बाद आई गॉट प्रमोटेड। एक प्रमोशन होने के बाद एक साल में इंडस्ट्रीज़ डिपार्टमेंट में रहा राजसी को, एंड उसके बाद गवर्नमेंट ने मुझे एंटी करप्शन में आईजी आईजी बनाया था 2015 जून के आसपास।
कोर्ट की डिस्चार्ज करते हुए क्या टिप्पणी थी?
कोर्ट की बेसिकली था कि जो एक तो एविडेंस नहीं था, दूसरा जो भी वॉट एवर एक्शंस किए गए थे they were in the colour of discharge of duty, इस बेसिस पे।
नहीं तो कोर्ट ने क्या ये माना कि आप तब उस समय उदयपुर एसपी थे, तो कोर्ट ने क्या ये माना आपको डिस्चार्ज करते वक्त कि आपको जब एविडेंस नहीं थे तो फिर सात साल जेल में रखा गया, उसकी क्या सफाई?
हाँ, मैं उदयपुर एसपी था। नहीं, उसका तो अब ट्रायल में तो वो तो उसका तो क्या सफाई, वो तो रहे तो सही है, विदाउट ट्रायल हम सात साल रहे जेल में, इट्स अ फैक्ट.
तो इसका क्या सिस्टम होता है थोड़ा बताइए, मैं ज़्यादा कानून नहीं समझता हूँ।
नहीं, जनरली जनरली जैसे
कितने वक्त तक बिना ट्रायल के ऐसे जेल में रखा जा सकता है?
ऐसे कोई जनरली अगर ट्रायल नहीं चलता है तो जनरली जमानत मिल जाती है।
हम्म,
अब विशेष कारणों की वजह से हमारे केस में जमानत नहीं मिली थी, मतलब बड़ा हाई प्रोफाइल केस हो गया था और सुप्रीम कोर्ट में मॉनिटरिंग चल रहा था कुछ इस कारणों से, और इन्वेस्टिगेशन एजेंसी भी बदली, पहले सीआईडी ने इन्वेस्टिगेशन किया, बाद में सीबीआई ने इन्वेस्टिगेशन किया, और पहले एक केस था, बाद में दूसरे केस भी सीबीआई में आ गया, और बाद में दोनों केस क्लब हो गए।
क्या विशेष कारण थे?
तो कुछ इन कारणों से वो लंबा चला।
हम्म।
और कहीं कई केसों में होता है, कुछ केसों में बेल मिल जाती है, कुछ केसों में नहीं मिलता है।